दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को दिल से thank you, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग मेरी वीडियोस को इतना ज़्यादा सपोर्ट करते हो, इतना लाइक कमेंट शेयर करते हो, जिसका रिजल्ट ये आया है कि जो आज के हमारे क्लाइंट हैं वो नेपाल से हैं। और दोस्तों इस वीडियो को आप लोग प्लीज़ कंप्लीट देखना, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत सारी चीज़ें नई सीखने को मिलेंगी। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हो आज के हमारे क्लाइंट नेपाल से हैं और क्लाइंट का नाम फ्रेंड्स मैंने एक सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए सेफ रखा हुआ है। और क्लाइंट के अगर प्लॉट की बात करूं तो आप यहां पे देख सकते हो 33 फीट बाई 75 फीट का इनका प्लॉट है, जो कि ईस्ट फेसिंग प्लॉट है, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद अभी यहाँ पे बात करें कि हमें कितने एरिया में कंस्ट्रक्शन करना है, तो फ्रेंड्स क्लाइंट का यहाँ पे कहना है कि उन्हें वेस्ट साइड से 5 फीट छोड़ना है, साउथ साइड से 3 फीट 9 इंच छोड़ना है, उसके बाद 29 फीट 3 इंच बाई बावन फीट के एरिया में उन्हें कंस्ट्रक्शन करना है। और बिल्टअप एरिया आप यहाँ पे देख सकते हो, यानी कि 1521 वर्ग फुट और एक सौ उनहत्तर वर्ग गज का एरिया है, टोटल बिल्टअप एरिया होगा। ठीक है, अभी फ्रेंड्स बात करते हैं रिक्वायरमेंट्स की कि हमें इस प्लॉट में क्या क्या बनाना है। तो दोस्तों क्लाइंट की सबसे पहली रिक्वायरमेंट है कि हमें इस प्लॉट को ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर प्लान दोनों बनाकर देने हैं। अब ग्राउंड फ्लोर पे हमें क्या क्या बना के देना है, देखिए सबसे पहले एक बेडरूम जिसमें अटैच टॉयलेट देना है, उसके बाद एक बेडरूम, एक guest room, family lounge, large open kitchen, dining area, staircase basically outside में देनी है, कॉमन टॉयलेट, कार पार्किंग, बरामदा और एक स्मॉल लॉन चाहिए। अगर फर्स्ट फ्लोर की बात करूं तो फर्स्ट फ्लोर पे one bedroom with attach toilet, open kitchen, lobby living, store room, पूजा घर, स्टेयरकेस और एक अच्छी सुंदर बड़ी बालकनी भी हमें इस प्लॉट में डिजाइन करके देनी है। तो चलिए दोस्तों अभी मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने इस प्लॉट को इन सभी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग किस तरह से डिजाइन किया हुआ है। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि मैंने इस तैंतीस फीट बाई पिछहत्तर फीट के प्लॉट का ग्राउंड फ्लोर प्लान और फर्स्ट फ्लोर प्लान क्लाइंट की प्रॉपर रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बहुत ही सुंदर तरीके से डिजाइन किए हुए हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक ग्राउंड फ्लोर प्लान समझा देता हूं। फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो साउथ ईस्ट कॉर्नर में मैंने बारह फीट चौड़ा गेट दिया हुआ है, यानी कि घर की एंट्री वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है। उसके बाद अब इस गेट से घर में एंट्री करते हो तो आपको यहाँ पे ओपन एरिया मिलता है। ओपन एरिया का साइज आप देख सकते हो इकतीस फीट छह इंच बाई तेरह फीट छह इंच। उसके बाद जब आप घर में एंट्री के लिए जाते हो तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फ्रंट लॉन मिलता है, बहुत ही सुंदर लॉन मैंने बनाया हुआ है। उसके बाद फ्रेंड्स आप घर में एंट्री के लिए जाते हो तो आपको यहाँ पे तीन स्टेप मिलते हैं। तीन स्टेप से आप ऊपर चढ़ते हो तो आपको यहाँ पे बहुत ही सुंदर बरामदा मिलता है। बरामदे का साइज आप देख सकते हो छः फीट साढ़े चार इंच चौड़ा मैंने यहाँ पे बरामदा दिया हुआ है। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखते हो स्टेयर केस और पार्किंग मिलती है। बेसिकली पार्किंग ओपन है और स्टेयर केस भी ओपन है, आप यहाँ पे देख सकते हो कोई भी वॉल वगैरह हमने नहीं बनाई हुई है। क्लाइंट को इसी तरह से ओपन बनवानी थी। साइज की बात करूँ तो दस फीट बाई उन्नीस फीट साढ़े चार इंच का टोटल एरिया है आपका। उसके बाद फ्रेंड्स अगर स्टेयरकेस की अप की डायरेक्शन की बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारी अप डायरेक्शन है स्टेयरकेस की।
और स्टेयरकेस के लिए हम यहाँ से भी एंट्री रखेंगे वरांदा साइड से। अब यहाँ पे समझने वाला पॉइंट ये है, देखिए अगर यहाँ से आप तीन स्टेप ऊपर अप करोगे तो ये वाला जो है वो आपकी हाइट अप्रोक्सीमेट हम 21 इंचेस के ऊपर हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद सेम टू सेम जब आप यहाँ से स्टेयरकेस साइड से अप करोगे तो यहाँ पे भी आपको तीन स्टेप देने होंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने दिए हुए हैं एक दो तीन, तो अभी ये सेम लेवल हाइट में आ जाएगा, तब आप आसानी से स्टेयरकेस पे ऊपर चढ़ सकते हो। अभी फ्रेंड्स घर में मेन एंट्री के लिए जाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो चार फीट चौड़ा डोर हमने दिया हुआ है। इस डोर से आप घर में एंट्री करते हो तो सबसे पहले आपको राइट साइड में मिलता है एक गेस्ट रूम। गेस्ट रूम का साइज आप देख सकते हो ग्यारह फीट बाई तेरह फीट का बहुत ही बड़ा गेस्ट रूम मैंने दिया हुआ है। और लग्जरी गेस्ट रूम हमने इसको बनाया हुआ है वो किस तरह से, क्योंकि हमने यहाँ पे स्लाइडिंग विंडो दी हुई है जिसके बाहर हमने यहाँ पे बहुत ही सुंदर बरामदा बनाया हुआ है। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो बाहर साइड से हमने एक डोर भी दिया हुआ है ताकि आपके कोई अननोन गेस्ट आए यहीं से फिर सीधा वो बाहर निकल जाए, आपके घर में एंट्री ना करें। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस गेस्ट रूम से बाहर होते हुए आप यहाँ पे लॉबी में आते हो, यानी कि फैमिली लॉन्ज आपको यहाँ पे मिलता है। फैमिली लॉन्ज का एरिया आप देख सकते हो दस फीट साढ़े सात इंच बाई बारह फीट तीन इंच का फैमिली लॉन्ज, बहुत ही सुंदर लॉन्ज हमने बनाया हुआ है। उसके बाद आपको लेफ्ट साइड में यहाँ पे मिलता है डाइनिंग एरिया। डाइनिंग एरिया का साइज़ आप देख सकते हो ग्यारह फीट साढ़े चार इंच बाई आठ फीट साढ़े चार इंच का बहुत अच्छा साइज़ है। और ये यहाँ पे वॉश बेसिन लगाई हुई है हाथ वगैरह धोने के लिए। और ये यहाँ पे एक इधर साउथ साइड में एंट्री के लिए डोर भी दिया हुआ है जैसा क्लाइंट को चाहिए था। और यहाँ पे विंडो दी हुई है प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए लॉबी साइड में। उसके बाद यहाँ पे आपको किचन मिलती है जो कि साउथ ईस्ट कॉर्नर में है, vastu shastra के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है। लग्जरी किचन है जिसमें मैंने यू शेप की दो फीट चौड़ी स्लैब लगाई हुई है। साइज़ आप देख सकते हो किचन का ग्यारह फीट बाई दस फीट का है। और ये आपकी सिंक है, ये गैस है, ये रेफ्रिजरेटर है, यहाँ पे हम इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम लगाएंगे। और ये जो गैस है ये भी vastu shastra के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही दिशा में लगाई गई है। ये विंडो है किचन में प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। उसके बाद आप नेक्स्ट आगे बढ़ते हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो फैमिली लेंज की अगर वेंटिलेशन की बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक ओटीएस हमने दिया हुआ बैक साइड में। इस ओटीएस से इस फैमिली लॉन्ज को प्रॉपर वेंटिलेशन मिलेगा, जिसके अपोजिट में हमने यहाँ पे एक कॉमन टॉयलेट दिया हुआ है पाँच फीट बाई छः फीट छः इंच का, बहुत अच्छा साइज है टॉयलेट के लिए। और ये यहाँ पे हमने एक वॉश बेसिन लगाई हुई है, क्लियर है। और यहाँ पे वेंटिलेटर लगाया हुआ है इस ओटीएस से इस टॉयलेट को प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। ओटीएस का साइज आप देख सकते हो पाँच फीट बाई पाँच फीट का है। नेक्स्ट फ्रेंड्स आप इस फैमिली लोन से आगे बढ़ते हो तो आपको यहाँ पे मिलता है ये बेडरूम। राइट साइड वाला बेडरूम का साइज देख सकते हो ग्यारह फीट बाई बारह फीट का है, बहुत बड़ा साइज है बेडरूम के लिए। और ये यहाँ पे पीछे हमने विंडो दी हुई है वेस्ट साइड में प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। और इस ओटीएस में जाने के लिए यहाँ पे डोर विंडो अटैच मैंने दिए हुए हैं, क्लियर है। उसके बाद आप इस बेडरूम से बाहर आते हो तो इस वाले बेडरूम में जाते हो। इस बेडरूम का साइज भी ग्यारह फीट बाई बारह फीट का है, जिसमें मैंने दो विंडो दी हुई है प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। और साथ में एक अटैच टॉयलेट दिया हुआ है जैसा क्लाइंट को चाहिए था। पाँच फीट बाई सात फीट का टॉयलेट का साइज है। ये कमोड, ये वॉश बेसिन, ये वेंटिलेटर प्रॉपर रोशनी के लिए और ये शावर है, क्लियर है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करते हैं इस houseplan के टोटल डोर एंड विंडो के साइजेस के बारे में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो डोर विंडो का इंडेक्स मैंने बनाया हुआ है, यानी कि इस houseplan में जहाँ पे आपको डी मिलेगा, डोर का साइज होगा चार फीट बाई साढ़े आठ फीट, डी वन के लिए साढ़े तीन फीट बाई साढ़े आठ फीट, डी टू ढाई फीट बाई सात फीट। डोर विंडो अटैच की बात करूं तो दो फीट नौ इंच बाई साढ़े आठ फीट का डोर का साइज होगा, जिसमें दो फीट सिक्स इंच बाई छः फीट की विंडो का साइज होगा।
अगर यहाँ पे डब्लू की बात करूँ तो डब्लू का यहाँ पे साइज़ होगा पाँच फीट बाई छः फीट, डब्लू वन का साइज़ होगा चार फीट बाई पाँच फीट। ये वाली फ्रेंड्स डब्लू जो विंडो होगी ये ग्राउंड फ्लोर से ढाई फीट की हाइट पे लगेगी। डब्लू वन किचन की विंडो है जो ग्राउंड फ्लोर से साढ़े तीन फीट की हाइट पे लगेगी। डब्लू टू तीन फीट बाई छः फीट की विंडो है जो ग्राउंड फ्लोर से ढाई फीट की हाइट पे लगेगी। वेंटिलेटर ढाई फीट बाई डेढ़ फीट का होगा जो ग्राउंड फ्लोर से सात फीट की हाइट पे लगाया जाएगा। अभी फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जरा अच्छे से समझिएगा। वो क्या है, कॉलम के साइजेस के बारे में। फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि ये जो प्लॉट है वो नेपाल का प्लॉट है। दूसरा पॉइंट ये है कि नेपाल में बहुत ज़्यादा भूकंप आते रहते हैं, तो हमें कंस्ट्रक्शन बहुत ही मजबूती से करना है। तो आपको क्या चीज़ का ध्यान रखना होगा, देखिए कॉलम का साइज़ जो हम यहाँ पे देंगे वो थोड़ा सा हैवी देंगे। तो जो यहाँ पे कॉलम का साइज़ मैंने दिया हुआ है वो नौ इंच बाई बारह इंच का मैंने यहाँ पे कॉलम का साइज़ दिया हुआ, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स आप ही आप यहाँ पे सोच रहे हो कि नौ इंच बाई बारह इंच का साइज़ जो होगा वो थोड़ा सा कम होगा। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे बता दूं, जब किसी भी प्लॉट का डिज़ाइन कर रहे हो तो आपको ये सारी चीज़ें माइंड में रख के डिज़ाइन करनी है कि आपको घर भी मजबूती से बनाना है और क्लाइंट का पैसा भी ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है। तो इस केस में अभी आपको क्या करना है, एक तो नौ इंच बाई बारह इंच का आपको कॉलम का साइज यूज़ करना है। वो मैं यहाँ पे क्यों यूज़ कर रहा हूँ, देखिए फ्रेंड्स डिस्टेंस मैंने बहुत ही ज़्यादा कम रखी हुई है। नौ इंच बाई बारह इंच के कॉलम टू कॉलम की डिस्टेंस आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे भी नौ बाई बारह का है, यहाँ पे भी नौ बाई बारह का है, ठीक है। तो एक तो ये मजबूती रहेगी आपकी। दूसरा, अभी हम जितने भी सरिया का साइज यूज़ करेंगे वो सभी सोलह एम एम का सरिया हम यूज़ करेंगे इन कॉलम्स में। उसके बाद अगर कंक्रीट का ग्रेड की बात करूं तो एम ट्वेंटी फाइव कंक्रीट का ग्रेड यूज़ करेंगे हम इन सभी कॉलम में, तो हमारा मकान बहुत ही मजबूती से बना रहेगा, भूकंप विरोधी मकान हमारा बन जाएगा। क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट अभी फ्रेंड्स बात करूं कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की कि इस घर को बनाने में कितना कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आएगा। तो ग्राउंड फ्लोर के लिए फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो बिल्टअप एरिया पंद्रह सौ इक्कीस वर्ग फुट का होगा, जिसको बनाने में अप्रोक्सीमेट बाईस से तेईस लाख का कंस्ट्रक्शन आएगा as per Nepal construction cost, ठीक है। अभी फ्रेंड्स ये तो बात हुई ग्राउंड फ्लोर प्लान के बारे में। नेक्स्ट चलते हैं हम फर्स्ट फ्लोर प्लान पे। तो दोस्तों जब आप स्टेयरकेस से ऊपर चढ़ते हो तो आप यहाँ पे आते हो सीधा स्टेयरकेस के यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक डोर दिया हुआ है, इस डोर से आप घर में एंट्री करते हो। तो सबसे पहले आप जाते हो अंदर की साइड में चलते हैं हम। तो यहाँ पे आपको किचन मिलती है, लग्जरी किचन है। किचन का साइज आप देख सकते हो ग्यारह फीट बाई नौ फीट साढ़े सात इंच का, जिसमें यू शेप की स्लैब लगाई हुई है दो फीट चौड़ी। ये गैस, ये सिंक, ये इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम, यहाँ पे रेफ्रिजरेटर, ये विंडो प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए, और ये जो है वो विंडो का प्रोजेक्शन दिया हुआ मैंने। उसके बाद आप नेक्स्ट आगे बढ़ते हो तो आप लॉबी में जाते हो। लॉबी का साइज आप देख सकते हो पंद्रह फीट बाई तेरह फीट साढ़े दस इंच का बहुत अच्छा साइज़ है। उसके बाद आप आगे बढ़ते हो तो आप यहाँ पे देखते हो यहाँ पे मैंने विंडो लगाई हुई है इसके लॉबी लिविंग में प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए, और उसी के बराबर में एक साढ़े तीन फुट चौड़ा डोर दिया हुआ है मैंने पीछे टेरिस पे जाने के लिए। क्लियर है। उसके बाद फ्रेंड्स आप आगे बढ़ते हो तो यहाँ पे आप देखते हो एक पूजा रूम दिया हुआ है। क्लाइंट को छोटा पूजा रूम ही चाहिए था, और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो एक मैंने स्टोर दिया हुआ है। स्टोर में जाने के लिए तीन फुट चौड़ा डोर है। स्टोर का साइज़ आप देख सकते हो पाँच फीट बाई आठ फीट नौ इंच का स्टोर रूम है, जिसमें ये दो फीट चौड़ी स्लैब लगाई हुई है। ये वेंटिलेटर है प्रॉपर रोशनी के लिए, क्लियर है। उसके बाद फ्रेंड्स आप टेरिस पे बात करें तो कुछ नहीं है, सिर्फ एक वॉश बेसिन क्लाइंट को चाहिए थी। और यहाँ पे आप पीछे देख सकते हो ओटीएस हमने सिर्फ ओपन छोड़ा हुआ है, पाँच फीट बाई पाँच फीट नौ इंच का हम यहाँ पे ओटीएस यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट आगे देखते हो यहाँ पे आपको एक टॉयलेट मिलता है, पाँच फीट बाई साढ़े आठ फीट का टॉयलेट, बहुत बड़ा टॉयलेट दिया हुआ है क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। बेडरूम से मैंने यहाँ पे अटैच दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। बेडरूम का साइज़ भी क्लाइंट को थोड़ा सा बड़ा चाहिए था। साइज़ आप देख सकते हो ग्यारह फीट बाई चौदह फीट नौ इंच का बहुत अच्छा साइज़ है, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ये स्लाइडिंग विंडो लगाई हुई है, जिसकी वजह से हमारा बेडरूम बहुत ही लग्जरी बन जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस बेडरूम से बाहर आते हो तो आप इस बैल्कनी साइड में जाते हो तो आपको यहाँ पे पाँच फीट साढ़े सात इंच का एक पैसेज मिलता है और यहाँ पे डोर मिलता है बैल्कनी साइड में जाने के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही अच्छी ग्रीनरी वाली बैल्कनी, बहुत बड़ी बैल्कनी हमें मिल जाती है। और यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है तीन फीट हाइट, यानी कि ये जो हमारी रेलिंग होगी ये तीन फीट हाइट की। अगर हम यहाँ पे फ्रेंड्स ग्लास वाली रेलिंग यूज़ करेंगे तो हमारा जो घर होगा वो बहुत ही लग्जरी लगेगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो स्टेयरकेस की पाँच फीट चौड़ी हम यहाँ पे सेक्शन विंडो का साइज़ यूज़ करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट बात करूँ तो डोर विंडो का साइज़ आप देख सकते हो सेम टू सेम मैंने दिया हुआ है। डी के लिए साढ़े तीन बाई साढ़े आठ, डी वन के लिए तीन बाई साढ़े आठ, डी टू के लिए ढाई फीट बाई सात फीट का। तो सभी साइजेस आप यहाँ पे देख सकते हो जो हम यहाँ पे यूज़ किए हुए हैं। उसके बाद नेक्स्ट कॉलम का साइज़ भी आप देख सकते हो सेम टू सेम हम नौ बाई बारह का ही कॉलम यूज़ करेंगे, ठीक है, क्योंकि फ्रेंड्स सिक्योरिटी पर्पस हमें कोई भी रिस्क नहीं लेना है। उसके बाद नेक्स्ट अगर बात करूँ कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के बारे में कि इस घर को बनाने में कितना खर्चा आएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हो फर्स्ट फ्लोर को बनाने में अप्रॉक्सीमेट आठ से नौ लाख का खर्चा आएगा। उसके बाद अगर टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की बात करूँ ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर प्लान के बारे में, तो आप यहाँ पे देख सकते हो अप्रोक्सीमेट जो हमारा बिल्टअप एरिया होता है वो चौबीस सौ आठ, टू फोर जीरो आठ स्क्वायर फीट होता है, जिसको बनाने में अप्रोक्सीमेट तीस से बत्तीस लाख का खर्चा आएगा as per Nepal construction cost. तो दोस्तों ये दोनों डिज़ाइन आपको कैसे लगे प्लीज़ फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों प्लीज़ कमेंट कर दिया करो यार, आपका रिप्लाई मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.